सरकार का खरीफ चावल उत्पादन का पहला अनुमान छह फीसदी हुआ कम। जी हाँ, प्रमुख उत्पादक राज्यों खासकर झारखंड में कम बारिश के कारण धान खेती का रकबा कम रहने की वजह से इस साल खरीफ सत्र में भारत का चावल उत्पादन छह फीसद घटकर 10 करोड़ उनचास लाख नौ हजार टन रहने की संभावना है। फसल वर्ष 2022-23 के खरीफ मौसम के लिए पहला अग्रिम अनुमान जारी करते हुए कृषि मंत्रालय ने कहा है कि चावल का उत्पादन 10 करोड़ उनचास लाख नौ हजार टन होगा, जो कि पिछले साल की समान अवधि के 11 करोड़ सत्रह लाख छह हजार टन से कम है। मुख्य रूप से झारखंड में कम यानी नौ लाख सैंतीस हजार हेक्टेयर में ही धान की खेती होने के कारण चावल का उत्पादन प्रभावित होने की आशंका है। खराब वर्षा के कारण धान खेती का रकबा घटकर मध्य प्रदेश में छह लाख बत्तीस हजार हेक्टेयर हो चुका है। वहीं पश्चिम बंगाल में तीन लाख पैंसठ हजार तो उत्तर प्रदेश में दो लाख अड़सठ हजार हेक्टेयर में हुआ है, जबकि बिहार में एक लाख सतानवे हजार हेक्टेयर रह चुका है। खरीफ मौसम में बुआई जून से दक्षिण पश्चिमी मानसून की शुरुआत के साथ होती है। अक्टूबर से कटाई शुरू होती है और चावल मुख्य रूप से खरीफ मौसम में ही उगाया जाता है। कुल चावल उत्पादन में खरीफ का हिस्सा पिचासी फीसद है और शेष पंद्रह फीसद रबी के मौसम में उगाया जाता है। मंत्रालय के आंकड़ों के अनुसार चावल उत्पादन में संभावित गिरावट से खरीफ सत्र 2022-23 में देश का कुल खाद्यान्न उत्पादन घटकर 14 करोड़ निन्यानवे लाख दो हजार टन रहने का अनुमान है, जो कि खरीफ सत्र 2021-22 में 15 करोड़ साठ लाख चार हजार टन का हुआ था। जानकारों का कहना है कि ये शुरुआती अनुमान है और कुछ राज्यों में बारिश में सुधार से धान कवरेज और उत्पादन परिदृश्य में अंतर कम होने की संभावना है। चावल के अलावा खरीफ मौसम में उगाई जाने वाली अन्य फसलों में मोटे अनाज और दालें भी शामिल हैं। वहीं अरहर और उड़द के उत्पादन में मामूली गिरावट के साथ इस खरीफ सत्र में दालों का उत्पादन पिछले साल के तिरासी लाख सात हजार टन के स्तर पर ही रहने का अनुमान है। इस खरीफ सत्र में मोटे अनाज का उत्पादन तीन करोड़ पैंसठ लाख छह हजार टन से थोड़ा अधिक होने का अनुमान है, जो एक साल पहले की समान अवधि में तीन करोड़ उनसठ लाख एक हजार टन था। वहीं मक्के का उत्पादन रिकॉर्ड दो करोड़ इकतीस लाख टन होने का अनुमान है, जो पहले दो करोड़ छब्बीस लाख तीन हजार टन हुआ था। वहीं गैर खाद्यान्न श्रेणी में इस खरीफ सत्र में तिलहन का उत्पादन दो करोड़ पैंतीस लाख सात हजार टन होने का अनुमान है, जो कि पिछले साल की समान अवधि में दो करोड़ अठतीस लाख आठ हजार टन रहा था।
वहीं सोयाबीन का उत्पादन कम यानी एक करोड़ अट्ठाईस लाख नौ हज़ार टन होने का अनुमान है, जो पिछले साल की समान अवधि में एक करोड़ उनतीस लाख नौ हज़ार टन था। वहीं नकदी फसलों में मंत्रालय ने फसल वर्ष 2022-23 में कपास उत्पादन तीन करोड़ इकतालीस लाख नौ हज़ार गांठ होने का अनुमान लगाया है, जो कि पिछले साल तीन करोड़ बारह लाख गांठ का हुआ था। ऐसे ही गन्ने का उत्पादन रिकॉर्ड छियालीस करोड़ पचास लाख पाँच हज़ार टन होने का अनुमान है, जो पिछले साल की समान अवधि में तिरतालीस करोड़ अठारह लाख टन हुआ था। मौजूदा फसल वर्ष के दौरान जूट का उत्पादन पिछले वर्ष के एक करोड़ तीन लाख एक हज़ार गांठों की तुलना में एक करोड़ नब्बे हज़ार गांठ रहने का अनुमान लगाया गया है। मंत्रालय फसल की स्थिति और कटाई के विभिन्न चरणों में अंतिम अनुमान से पहले चार अग्रिम अनुमान जारी करता है। Bureau report, market times TV.